हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Sarkari Cafe के ऊपर। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं SSC CHSL 2022-23 एग्जामिनेशन के लिए सब्जेक्ट वाइज और चैप्टर वाइज इसका वेटेज जो है क्या रहता है, यानी कि किस टॉपिक का वेटेज जो है आपके एग्जाम में ज़्यादा है उसके बारे में आज के इस वीडियो में बताएंगे। सभी सब्जेक्ट का बताएंगे, English, जीके, जीएस, रीजनिंग और मैथ्स सभी का, ठीक है। क्योंकि अगर आपको ये पता रहेगा कि किसका वेटेज ज़्यादा है तो आप उस पर ज़्यादा फोकस करोगे और उसको फोकस करके आप जो है मार्क्स में अच्छा स्कोर कर सकते हो। तो सारा चीज़ आज के इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा कंप्लीट जरूर देखिएगा। हंड्रेड परसेंट मेरी गारंटी है कि ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है। तो चलिए वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। एंड फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों आपको बताएंगे हम लोग कि English का वेटेज क्या रहता है, ठीक है। यानी कि English में जितने भी चैप्टर्स हैं तो उनका वेटेज जो है कितना, मतलब कि कौन से टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनको हम लोग बताते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर SSC CHSL weightage English language, ठीक है। देखिए English लैंग्वेज में इधर आपको जो है यहाँ पर जितने भी टॉपिक्स हैं वो सारा का सारा यहाँ पर दिखाया गया है और इधर नंबर ऑफ क्वेश्चन दिखाया गया है। जैसे कि बात करें अगर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की, यानी कि पैसेज की, तो पैसेज का लगभग पाँच क्वेश्चन आता है, ठीक है। अब देखिए इसमें कंफ्यूजन ये होता है, कभी-कभी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन से क्वेश्चन आता है और कभी-कभी क्लोज टेस्ट से आता है। ऐसे अगर पिछले कुछ सालों की अगर बात करें तो पिछले कुछ सालों में पैसेज नहीं आ रहा है, ठीक है, क्लोज टेस्ट आपका आता है। तो दोनों में से कोई भी आ सकता है। तो अगर कोई भी आता है तो उससे पाँच क्वेश्चन आपका फिक्स है, ठीक है। तो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन या फिर क्लोज टेस्ट के पाँच पाँच क्वेश्चन आपको मतलब पता होना चाहिए कि पाँच क्वेश्चन आते हैं। उसके बाद वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, ये जो है वोकैब का पार्ट है। तो इसमें देखिए ओ डब्ल्यू एस यानी कि ओ डब्ल्यू एस यानी वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के दो क्वेश्चन आते हैं। उसके बाद करेक्टली स्पेल्ड वर्ड, ये भी आपका वोकैब का ही पार्ट है, तो तीन क्वेश्चन यहाँ से आ जाएगा। उसके बाद वोकैब का और जो पार्ट है आपका साइनो और एंटो है, तो इसका दो क्वेश्चन, ठीक है। आप देखिएगा वोकैब से कितने क्वेश्चन आते हैं, मैं आपको दिखाऊंगा। उसके बाद बात करें अगर यहाँ से तो इडियम्स एंड फ्रेज, ये भी आपका वोकैब का ही पार्ट है, तो तीन क्वेश्चन यहाँ से हो गया, दो क्वेश्चन यहाँ से आपका साइनो एंटो का हो गया, और उसके बाद तीन क्वेश्चन यहाँ से करेक्ट स्पेल्ड वर्ड का हो गया, यानी कि तीन दो पाँच तीन आठ और दो दस क्वेश्चन आपका फिक्स है कि वोकैब से आने वाला है। तो इसलिए वोकैब पर ज़्यादा फोकस करना होगा, क्योंकि पच्चीस में से दस क्वेश्चन आपका वोकैब से ही आता है, ठीक है। तो आपको ज़्यादा फोकस किस पे करना है, वोकैब वाले पार्ट पे ही करना है। और यहाँ पर वेटेज तो मैं बता ही रहा हूँ साथ साथ। उसके बाद देखिए स्पॉटिंग द एरर, ये आपका ग्रामर का पार्ट होता है, तो इसमें तीन क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। उसके बाद बात करें अगर फिल इन द ब्लैंक्स की, तो फिल इन द ब्लैंक्स के लगभग दो क्वेश्चन आते हैं, ये भी आपका ग्रामर से ही आता है। जैसे कि टाइम एंड टेंस के कुछ मतलब रूल अगर आपको पता रहेगा तो आप फिल इन द ब्लैंक्स को भी सॉल्व कर सकते हो। उसके बाद एक्टिव एंड पैसिव वॉइस के तीन क्वेश्चन आते हैं। उसके बाद आपका देख सकते हैं पाराजम्बल्स यानी कि सेंटेंस अरेंजमेंट का चार क्वेश्चन आता है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट यहाँ पर छोड़ दिया गया है, लेकिन उसके भी क्वेश्चन जो आते हैं, ठीक है। तो डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट भी आपका एग्जाम में फिक्स है कि आएगा, दो क्वेश्चन वहाँ से भी आपका पूछ सकता है, ठीक है। तो ये मैंने सारा वेटेज यहाँ पर बता दिया, तो इसको आप देख लीजिएगा। और जिस भी टॉपिक का वेटेज ज़्यादा है, जैसे कि मान के चले कि यहाँ पर वोकैब का पोर्शन मतलब ज़्यादा यूजफुल है आपके लिए, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा वेटेज रखता है, तो उस पर ज़्यादा फोकस करना है आपको, ठीक है। तो जिस भी चैप्टर का वेटेज यहाँ पर ज़्यादा है उस पर पहले आप फोकस करो, क्योंकि टाइम भी बहुत कम है। अगर आप सभी मतलब चैप्टर्स को दोगे तो हो सकता है कि आपका कंप्लीट ना हो पाए, तो इसीलिए क्यों ना पहले जिसका वेटेज ज़्यादा है उसी पर फोकस किया जाए, बाकी जिसका वेटेज कम है उसको हम लोग बाद में देखेंगे, ठीक है। तो आपको देख करके चलना है और बुद्धिमानी से तैयारी करना है आपको। तो ये मैंने English का बता दिया, आप देख सकते हैं यहाँ पर चार्ट के द्वारा से भी यहाँ पर समझाया गया है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं सारा चीज़। मैं इसका पीडीएफ भी आपको सेंड कर दूंगा हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर, तो उसको आप ज्वाइन कर सकते हो। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर बात करते हैं दोस्तों क्वांट यानी कि मैथमेटिक्स की। तो यहाँ पर सिलेबस आप देख सकते हो, मैथ का ये सिलेबस है, ठीक है। सिलेबस तो मैंने ऑलरेडी बताया हुआ आपको, अगर आपको नहीं पता तो आप देख सकते हैं, इसमें मैं सारा पीडीएफ दे दूंगा आपको। उसके बाद देखिए चलिए बात करते हैं मैथ की। तो देखिए मैथ में आपका स्टैटिकल चार्ट, जो भी आपका चार्ट होता है और जो भी आपका बार वगैरह रहता है उससे क्वेश्चन जो आपका देख सकते हो दो क्वेश्चन आपका फिक्स है, ठीक है। उसके बाद ट्रिग्नोमेट्री काफ़ी ज़्यादा वेटेज रखता है, ट्रिग्नोमेट्री के लगभग तीन क्वेश्चन आपके आते हैं। उसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस के दो क्वेश्चन, रेशियो एंड प्रोपोर्शन के वन क्वेश्चन और सिंपल इंटरेस्ट के एक से दो क्वेश्चन फिक्स है। उसके बाद जियोमेट्री भी काफ़ी ज़्यादा वेटेज रखता है, तो जियोमेट्री को भी आप मत छोड़िएगा, यानी कि जो एडवांस का पार्ट होगा तो उसमें जियो जियोमेट्री हो गया, अलजेब्रा हो गया और ट्रिगो, ये तीन पार्ट आपको मतलब अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। और इसी से स्टार्ट करना है। मैं तो बोलूँगा कि आप इन्हीं तीनों से आप स्टार्ट करो, क्योंकि अगर बाद में कुछ चैप्टर्स बच भी जाते हैं तो उनका वेटेज ज़्यादा नहीं रहता है, तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर आप ज्योमेट्री वगैरह को छोड़ दोगे तो काफ़ी दिक्कत आपको होने वाली है। तो इसीलिए ज्योमेट्री, ट्रिगो और अलजेब्रा इन तीनों पर ज़्यादा फोकस करना है। पहले आप उसी से स्टार्ट करना अगर प्रिपरेशन अभी तक शुरू नहीं किए हो तो, ठीक है। तो ज्योमेट्री के तीन क्वेश्चन याद रखिएगा। उसके बाद स्पीड, टाइम एंड डिस्टेंस के एक से दो क्वेश्चन आपका आ जाता है एग्जाम में, टाइम एंड वर्क का एक से दो क्वेश्चन आ जाता है। अलजेब्रा मैंने बता ही दिया काफ़ी ज़्यादा वेटेज रखता है, तो देखिए चार क्वेश्चन यहाँ से है, तो समझ सकते हो कितना ज़्यादा यूज़फुल आपके लिए ये टॉपिक है। उसके बाद परसेंटेज, परसेंटेज का एक क्वेश्चन आता है, लेकिन परसेंटेज का यूज सभी जगह होता है, तो इसलिए परसेंटेज को पढ़ना मत भूलना, क्योंकि परसेंटेज का यूज आपका प्रॉफिट लॉस में भी हो जाता है, आपका सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट, यानी हर एक जगह आपका परसेंटेज का यूज हो जाता है लगभग, ठीक है। अभी जो चार्ट एंड बार वाला जो मैंने बोला स्टैटिकल चार्ट, इसमें भी आपका परसेंटेज का यूज आता है, ठीक है। तो परसेंटेज को एकदम अच्छे से पढ़ना। उसके बाद मेंसुरेशन की बात करें तो मेंसुरेशन का भी तीन क्वेश्चन आपका आ जाता है, तो मेंसुरेशन को भी आप नहीं छोड़ सकते। उसके बाद नंबर सिस्टम, नंबर सिस्टम के एक दो क्वेश्चन आपके आ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपको सारा चीज़ देख लेना है किसका वेटेज ज़्यादा है और उसी के अकॉर्डिंग आपको पढ़ाई करनी है। यहाँ से ये मतलब जो आपका चार्ट है उसके द्वारा भी बताया गया, तो आप देख सकते हैं। उसके बाद चलिए आप आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं रीजनिंग की, ठीक है। जनरल इंटेलिजेंस जैसे रीजनिंग कहा जाता है, तो उसका यहाँ से सिलेबस भी आप देख सकते हो। और उसके बाद चलिए वेटेज की हम लोग बात कर रहे थे, तो मिसिंग नंबर से दो क्वेश्चन आपका फिक्स है, ठीक है। उसके बाद नंबर सीरीज के तीन क्वेश्चन, फिगर नंबर क्लासिफिकेशन के दो क्वेश्चन, उसके बाद सिम्बॉलिक क्लासिफिकेशन के एक क्वेश्चन, वेन डायग्राम काफ़ी इंपॉर्टेंट है दो क्वेश्चन, एनालॉजी के क्वेश्चन तीन क्वेश्चन आते हैं हर बार, ठीक है। और नॉन वर्बल रीजनिंग ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चार क्वेश्चन इससे आता है। पैटर्न फोल्डिंग अनफोल्डिंग इससे भी क्वेश्चन आता है। उसके बाद फिगरल काउंटिंग हो गया, हाँ देखिए फिगर यहाँ पर हो गया, तो दो क्वेश्चन इसके आते ही हैं, ठीक है। तो इसको आप ध्यान रखना है। वर्बल रीजनिंग के दो क्वेश्चन, कोडिंग डिकोडिंग के दो क्वेश्चन, प्रॉब्लम सॉल्विंग के तीन क्वेश्चन और बाकी सब मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो देख लेना किसका वेटेज ज़्यादा है और उसी के अकॉर्डिंग अपना प्रिपरेशन करो, ठीक है। क्योंकि काफ़ी कम टाइम बचा हुआ है, फरवरी मार्च में आपका जो शेड्यूल है एग्जाम, तो कम टाइम है, दो महीने मान के चलो, दो से तीन महीने ही आपके पास, ज़्यादा नहीं है आपके पास, तो इसी को ध्यान रखते हुए आपको प्रिपरेशन करना है, ठीक है। नेक्स्ट चलिए हम लोग बात करते हैं जनरल अवेयरनेस की, यानी कि जो आपका जीके जीएस का पार्ट है उसमें क्या क्या होता है। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी का चार क्वेश्चन आपका यहाँ से आता है, ठीक है। जियोग्राफी का तीन क्वेश्चन आता है, हिस्ट्री का काफ़ी ज़्यादा वेटेज होता है क्योंकि हिस्ट्री में काफ़ी बड़ा पार्ट है हिस्ट्री, ठीक है। उसमें आपका मिडिवल हिस्ट्री होता है, एंशिएंट हिस्ट्री होता है, मॉडर्न हिस्ट्री होता है, तो उसको आप भूल नहीं सकते हो। तो उसके देख सकते हैं पाँच क्वेश्चन यहाँ पर आता है। इंडियन पॉलिटी के भी आपको कुछ क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, चार क्वेश्चन आपको वहाँ से आ जाते हैं। स्टैटिक जीके भी फिक्स है आपका, जैसे कि सबसे बड़ी नदी, ये सब मतलब क्वेश्चन आता है स्टैटिक जीके से। उसके बाद इकोनॉमिक्स के तीन क्वेश्चन और करंट अफेयर्स, करंट अफेयर्स भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ तो तीन ही शो करा, लेकिन पाँच क्वेश्चन लगभग आ जाते हैं, ठीक है, पाँच चार ऐसे क्वेश्चन आते हैं करंट अफेयर्स के। तो करंट अफेयर्स को भी आप इंपॉर्टेंट ही समझना, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने सारा जो है डिस्ट्रीब्यूशन बता दिया आपको, सारा वेटेज बता दिया subject wise and chapter wise. अब जो भी जिसका वेटेज ज़्यादा है आपको खुद से समझना है, एनालिसिस करना है और उसके अकॉर्डिंग आपको प्रिपरेशन करना है, ठीक है। बाकी और भी कोई डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो। और हाँ, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमें टेलीग्राम पर संपर्क कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया हुआ है, तो उसको ज्वाइन कर लेना और वहाँ पर आप इस पीडीएफ को ले सकते हो, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर रखते हैं दोस्तों, मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।